Hello Scorpio, welcome to love with universe. अगर आपकी राशि Scorpio है यानी वृश्चिक राशि है तो चलिए देख लेते हैं 7 से 15 के बीच में जनवरी मंथ में यानी january 2023 में आपकी लव लाइफ में क्या-क्या होने वाला है। ये रीडिंग जनरल है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, तो आप सभी से देख सकते हो, यानी आप किसी भी एज के हो या फिर किसी भी धर्म या फिर जाति के हो, आप इसे देख सकते हो। आपका कोई भी जेंडर हो आप इसे देख सकते हो, आपसे रेजोनेट कर सकती हैं। ओके, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो आपको फ्री माइंड होकर रीडिंग को देखना है और जो जो आपसे रेजोनेट करता है आप उसको ले, और जो जो आपसे रेजोनेट नहीं कर रहा है, आपको ऐसा लगता है कि ये चीज़ मुझसे रेजोनेट नहीं कर रही है या फिर नहीं कर रहा है, उस चीज़ को आप छोड़ दें। ओके, पॉजिटिव रहें, नेगेटिव थॉट्स अपने अंदर बिल्कुल भी ना लाए। Okay, the hermit, judgement, okay, two major arcanas, the wheel of fortune, three major arcanas. So definitely कुछ मेजर चीज़ें इस टाइम पर आपके लव लाइफ में होने वाली हैं। Three of cups, four of pentacles, oh wow, ten of swords. I think six card हो गए हैं। सो बॉटम ऑफ द डेक में है एस ऑफ वंड्स। सो इस टाइम पर आपके पास एक पावर आती हुई दिख रही है मुझे। इस टाइम पर आप अपने लव लाइफ के साइड से कुछ भी मैनिफेस्ट कर सकते हो, आप कुछ भी मांग सकते हो अपने भगवान से, आप जिसको मानते हो, जिनको मानते हो, ओके, सो उनसे इस टाइम पर आप जो भी मांगोगे वो अपकमिंग फ्यूचर में आप अपने लव लाइफ में एग्जिस्ट करता हुआ देखोगे। और कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ से ये दिख रही है कि आ, इस टाइम पर आप किसी के पीछे भागने वाले हो, यानी आप इस टाइम पर किसी को फॉलो करने वाले हो। वो ऑनलाइन के थ्रू भी हो सकता है, ऑफलाइन के थ्रू भी हो सकती है। इस टाइम पर आप किसी को प्रपोज भी कर सकते हो या फिर किसी को कुछ ऑफर कर सकते हो जो कि बहुत ज़्यादा बोल्ड होने वाला है, यानी स्ट्रॉन्ग एक ऑफर हो सकता है, कमिटमेंट वाला। ओके, ये कुछ फेक नहीं होगा, आप जिसको जो ऑफर करने वाले हो वो अपने दिल से करने वाले हो। और यहाँ से मुझे दिख रही है आप जिसको प्रपोज करने वाले हो या फिर जिसको फॉलो करने वाले हो उनको लेकर आपके मन में एक फीलिंग्स है और वो फीलिंग्स बहुत ज़्यादा डीप है। ओके, सो ये बॉटम ऑफ द डेक है, इसे हम साइड कर देते हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से राशि है मैं बता देती हूँ। यहाँ पर water sign Cancer Scorpio Pisces है और यहाँ पर earth sign Taurus Virgo Capricorn है, air sign Gemini Libra Aquarius है और यहाँ पर fire sign Aries Leo Sagittarius है। तो चलिए देख लेते हैं, 7 से 15 ऐसे घूम रही है इस डायरेक्शन में। और यहाँ पर है द हर्मिट, ये एक मेजर अरकाना है। सो इस टाइम पर आपकी लोनलीनेस ख़त्म होने वाली है। अगर आप कई दिनों से आपको ऐसा लग रहा था कि आपके लव लाइफ में आ, कुछ ठीक नहीं चल रहा है, अगर कुछ मिसिंग एनर्जी था या फिर आप किसी पर्सन की तरफ से ब्लॉक्ड थे, आपसे कोई एक पर्सन बात नहीं कर रहा था, किसी भी वजह से हो सकता है, तो यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं इस टाइम पर आपके पास, यहाँ पर आप देख सकते हो लाइट दिखेगी आपको आपके लव लाइफ में। अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में थे तो यहाँ पर आपके साथ आपकी पर्सन की कॉन्टैक्ट होती हुई दिख रही है मुझे। अगर आप किसी पर्सन से बहुत दिनों से दूर थे तो इस टाइम पर आप दोनों के बीच में नज़दीकियाँ बढ़ती हुई दिख रही है मुझे। अगर कुछ मिसकम्युनिकेशन था तो वो कम्युनिकेशन गैप भी यहाँ पर फुलफिल होती हुई दिख रही है मुझे, वो गैप नहीं रहेगा। ओके, सो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और यहाँ पर आप कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा सोच समझ कर काम करते हुए दिख रहे हो। और यहाँ पर है जजमेंट। सो इसके वजह से ही यहाँ पर मुझे दिख रही है आपके लव लाइफ में कुछ अच्छा हो रहा है या फिर कुछ अच्छा होने वाला है, यानी इस टाइम पर, ओके, यानी सात से पंद्रह के बीच में। ये कार्ड यहाँ पर दर्शा रहा है कि कोई एक न्यू बिगिनिंग आपके लिए वेट कर रही है या फिर कर रहा है अपकमिंग फ्यूचर में, उसका शुरुआत इस टाइम से ही होने वाला है और कुछ अच्छा फ्रूटफुल रिजल्ट आपको आपके लव लाइफ की तरफ से इस टाइम पर देखने को मिलेगा। जो भी हो यहाँ से मुझे दिख रहे हैं आप अपने लव लाइफ की तरफ से बहुत ज़्यादा लॉयल हो, बहुत ही ज़्यादा ऑनेस्ट हो और इसके वजह से ही आपको आपका जो कर्मा है, यानी आपका जो कर्म का फल है, वो आपको इस टाइम पर मिलता हुआ दिख रहा है मुझे। और इसके थ्रू ही यहाँ पर आप देख सकते हो एक न्यू बिगिनिंग ऑलरेडी आपके पास आ रही है। ये जो कार्ड है ये कार्ड जजमेंट का कार्ड है, यानी अगर आपको कुछ लगता था कि आपके साथ कुछ नाइंसाफ़ी हुआ है आपके लव लाइफ में, आप कुछ चीज़ों को डिज़र्व करते थे पर उस सिचुएशन आपके लाइफ में क्रिएट अभी तक नहीं हुआ है, तो डेफिनेटली वो चीज़ इस टाइम पर आपके लव लाइफ में क्रिएट होती हुई दिख रही है मुझे। आपके लव लाइफ की तरफ से इस टाइम पर आप कुछ न्यू साइकिल स्टार्ट करते हुए दिख रहे हो, कुछ ओल्ड साइकिल, कुछ नेगेटिव साइकिल जो था वो एंड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर थ्री मेजर अरकानास हैं। सो डेफिनेटली कुछ तो न्यू स्टार्ट यहाँ पर दिख रही है मुझे, कुछ न्यू बिगिनिंग आपके लव लाइफ में ज़रूर होने वाला है। तो मैं ठीक से क्लैरिफाई कर देती हूँ, जो लोग अभी शादीशुदा हैं तो उन लोगों के बीच में एक लव का न्यू चैप्टर ओपन हो सकता है। अगर आप जस्ट नॉर्मल रिलेशनशिप में हो, एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में हो, तो डेफिनेटली यहाँ पर आप दोनों की शादी तय हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर एक नया शुरुआत आप दोनों करते हुए दिख रहे हो। अगर आप सिंगल हो तो ज़रूर से ज़रूर आपके लाइफ में किसी एक पर्सन की एंट्री यहाँ पर होती हुई दिख रही है मुझे। कुछ लोगों के लिए ये एंट्री सात से पंद्रह के बीच में भी हो सकती है, या फिर कुछ लोगों के लिए ये एंट्री थोड़ा सा डिले हो सकता है, यानी अपकमिंग फ्यूचर में, रिसेंट फ्यूचर में आप देख पाओगे, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सो सबके लिए कुछ ना कुछ डिफर तो करेगा। और यहाँ पर है थ्री ऑफ कप्स। सो आप आपके पर्सन के साथ बहुत ज़्यादा घूमते हुए दिख रहे हो, इंजॉय करते हुए दिख रहे हो और बहुत सारे क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हो इस टाइम पर। आप अपने पर्सन के साथ कहीं पर डिनर पे जा सकते हो, आ, बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स आप दोनों के मन में इस टाइम पर रहेगा, एक दूसरे के साथ बहुत कुछ शेयर करते हुए दिख रहे हो। ओके, और यहाँ पर है फोर ऑफ पेंटिकल्स। तो कुछ चीज़ों को लेकर अगर आपके मन में कुछ इनसिक्योरिटी था आपके लव लाइफ को लेकर, आपके पर्सन को लेकर, तो वो चीज़ यहाँ पर ख़त्म होती हुई दिख रही है मुझे। इस टाइम पर कुछ तो ऐसा सिचुएशन क्रिएट होगा जिससे आप बहुत ज़्यादा, अ, सुकून और शांति महसूस कर पाओगे, ओके। और यहाँ पर है टेन ऑफ स्वॉर्ड्स। ये जो कार्ड है ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता होगा ये जो टेन एनर्जी है ये अपने आप में ही एक फुलफिल नंबर होता है, ओके। सो यहाँ से मुझे दिख रही है इस टाइम पर आप खुद के साथ थोड़ा सा टाइम बिताना चाहोगे कि आप अपने लव लाइफ में कहीं कोई गलती तो नहीं कर रहे हो, या फिर गलती तो नहीं किया है आपके पास्ट में, या फिर कुछ चीज़ें क्या ऐसा है जिसको आपको सुधरना चाहिए। तो यहाँ पर आप खुद को क्वेश्चन करते हुए दिख रहे हो आपके लव लाइफ के साइड से, क्या आप ऑनेस्ट हो, क्या आप लॉयल हो, कहीं कुछ मिस तो नहीं हो गया या फिर कुछ भी, ओके। तो इस टाइम पर आप थोड़ा सा खुद के साथ टाइम बिताते हुए दिख रहे हो, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और यहाँ पर वन जो है वो न्यू बिगिनिंग को तो दर्शा रहा है, और आपके जो ये थॉट्स हैं इसके दौरान ही आपके लाइफ में कुछ न्यू चेंजेस आप देख पाओगे, और इस सिचुएशन के दौरान ही आपके लाइफ में एक ट्रांसफॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी, ओके। सो चलिए इसे क्लैरिफाई कर लेते हैं, पॉजिटिव रहे। हर एक कार्ड्स को मैं क्लैरिफाई करूंगी। सो ओके, फर्स्ट तो मैं हार्मिट को क्लैरिफाई करना चाहूँगी। सो यहाँ पर है the emperor. So definitely time पर आप खुद को एम्पावर करते हुए दिख रहे हो, आप खुद को सपोर्ट करते हुए दिख रहे हो। और इस टाइम पर हार्मिट के दौरान ही आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा खुशियाँ आती हुई दिख रही है मुझे। आपके मन में एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, एक स्ट्रॉन्ग वाइब्स रहेगा कि आपकी लाइफ में, आपकी लव लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। तो चलिए जजमेंट को क्लैरिफाई कर लेते हैं। सो यहाँ पर है एस ऑफ पेंटिकल्स। तो मैं क्या ही कहूँ, इस टाइम पर जजमेंट के थ्रू आपके पास एक ऑफर डेफिनेटली आता हुआ दिख रहा है मुझे। ये कोई गुड न्यूज़ हो सकता है, ये कोई गिफ्ट हो सकता है, ये कुछ अपॉर्चुनिटी हो सकता है, ऑफर प्रपोजल्स हो सकता है जो आप डिजर्व करते हो। ऐसा कोई एक चीज़ आपके पास इस टाइम पर आने वाला है। ये कुछ गॉड गिफ्टेड चीज़ भी हो सकता है। तो चलिए देख लेते हैं व्हील ऑफ फॉर्चून को क्लैरिफाई करके। ओह वाओ, सो यहाँ पर है the sun. The wheel of fortune के थ्रू, यानी जो न्यू साइकिल आपके लव लाइफ में स्टार्ट होने वाला है उसके थ्रू आपके लाइफ में ढेर सारा खुशियाँ, अबंडेंस, हैप्पीनेस आती हुई दिख रही है मुझे। द सन का कार्ड बहुत ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड होता है। और इसके बाद है थ्री ऑफ कप्स। सारे के सारे कार्ड्स बहुत ज़्यादा पॉजिटिव आ रहे हैं आपके लिए। और यहाँ पर है डॉटर ऑफ स्वर्ड्स। तो थ्री ऑफ कप्स को क्लैरिफाई कर रहा है डॉटर ऑफ स्वर्ड्स। <laughs> इस टाइम पर टाइम जो है वो आपकी लाइफ से बहुत ज़्यादा फास्ट पास होने वाली है, यानी आप समझ नहीं पाओगे कि ये जो खुशी का पल है ये आपके लाइफ में कब आया और कब गया।
तो इसीलिए आपको हर एक मोमेंट को बहुत ज़्यादा इंजॉय करके, फील करके बिताना है। आपके पर्सन के साथ इस टाइम पर बहुत सारे रोमांटिक सिचुएशंस क्रिएट होता हुआ दिख रहा है मुझे। ओके, सो इसके बाद है फोर ऑफ पेंटिकल्स। तो फोर ऑफ पेंटिकल्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। यहाँ पर है एट ऑफ कप्स। सो इस टाइम पर जितना भी आपको मिलेगा उतना आपको कम ही लगेगा, यानी आपके पास जितना लव आएगा, जो भी सिचुएशन इस टाइम पर क्रिएट होगा, उससे आप सेटिस्फाइड नहीं हो पाओगे। आपको ऐसा लगेगा और ज़्यादा और ज़्यादा, ऐसा आपको इस टाइम पर लगने वाला है। ओके, सो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और टेन ऑफ स्वॉर्ड्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। Ten of swords, ten of swords को क्लैरिफाई कर रहा है सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स। सो इस टाइम पर सीक्रेट वे में आप कुछ काम करने वाले हो आपके लव लाइफ की तरफ से, यानी इस टाइम पर आप कहीं पर अचानक से घूमने जा सकते हो या फिर अचानक से आप कहीं पर जा सकते हो जहाँ पर आप अकेला थोड़ा सा टाइम बिताना चाहते हो, यानी आप किसी को इन्फॉर्म किए बिना, यानी आपके पर्सन को, अपने हस्बैंड को, अपने वाइफ को या फिर अपने दोस्तों को या फिर आपके क्रश को, किसी को इन्फॉर्म किए बिना ही आप थोड़ा सा हाइबरनेशन में जाना चाहोगे, यानी थोड़ा सा अकेला टाइम बिताना चाहोगे और ये सीक्रेट वे में आप करते हुए दिख रहे हो। ओके, सो मून की तरफ से गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए, यानी सात से पंद्रह के बीच में मून आपको क्या कहना चाहते हैं, क्या गाइड करते हैं, देख लेते हैं। तो यहाँ पर है conclusions are within reach, यानी इस टाइम पर आपको जो भी चाहिए होगा वो आपके हाथों के सामने ही होगा, यानी रिसेंट फ्यूचर में ही आप देख पाओगे किसी चीज़ का आउटकम या फिर किसी चीज़ का रिजल्ट के लिए आप अगर वेट कर रहे थे या फिर कर रहे हो तो उस चीज़ का रिजल्ट आप सामने ही कुछ ही दिनों बाद ही देख पाओगे, यानी जो कंक्लूजन है वो सामने ही है। और यहाँ से मुझे दिख रही है आने वाला फुल मून, यानी अपकमिंग फुल मून आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है। इस टाइम पर आपके पर्सन के साथ कुछ बोल्ड कनेक्शन आपका, अ, क्रिएट होता हुआ दिख रहा है या फिर कुछ अच्छा वाला सिचुएशन आपके लाइफ में क्रिएट हो सकता है आपके लव लाइफ के साइड से। ओके, सो जो भी आप अपने लव लाइफ के साइड से चाहते हो, जिसको भी आप अपने लव लाइफ के साइड से चाहते हो, रिजल्ट, आउटकम या फिर कोई पर्सन, तो वो आपके हाथों के सामने ही होगा। आप कुछ ही दिनों बाद उसे देख पाओगे। आपको इस टाइम पर थोड़ा सा धैर्य और रखना होगा। ओके, सो बाय।